चोटी और एस्यूवी तरह की दिखने वाली कारों की बढ़ती हुई मांग को देखकर दर्शकों से बारती बाजार पर राज करती हुई मारूती अल्टो को मारूती सुजुकी ने नहे रंग रूप में पैश करने का फैसला किया है जल्द ही ये गाड़ी आपको बारती सड़कों पर दोड़ती हुई नजर आएगी तो चलो जानते हैं इस गाड़ी में आपको क्या माईलेज और क्या सेफ्पी पिटर्स मिलने वाले हैं देश की सबसे बड़ी कंपने मारूती सुजुकी ने मारूती अल्टो को अपडेट करते हुए नई जनरेशन मोडल को लौंच करने का फैसला किया है तो इस वीडियो को आप अंति तक देखिए और हाँ आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प् पास में पड़ा बेल आइकन उसे भी पुश किजिए ताके आपको मिलती रहे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन वो भी सबसे पहले पिछले कई दस्वकों से बाजार में शांदर प्रदर्शन करने वाली इस छोटी कार के नए अवतार को कंपनी SUV या क्रोस ओवर के स्टैल में पेश करेगी माना जा रहा है कि आने वाली इस नई क्रोस ओवर को एस प्रसों के प्लेट फोरम पर बनाया जाएगा सबसे पहले बात करें इंजिन की तो इसमें आपको दो इंजिन ओप्शन देखने को मिलेंगे एक 800 CC और दुसरा वन लिटर जो के 110 BH की पावर जन्नेट करता है और 150 NM का ट्रोक जन्नेट करने में शक्षम होगा वहीं इसका वन लिटर वाला इंजिन जो 600 RPM पे 47 की BHP और 3500 RPM पे 69 NM का ट्रोक जन्नेट करेगा बात करें ब्रेकिंग के तो इस गाड़ी में आपको मिलने वाला है फ्रेंट में डिस्क ब्रेक और रियर में मिलने वाला है ड्रम ब्रेक निय अल्टो जन्नेशन की लेंध 345 mm, लेंध 151 mm, हाइट 1475 mm और वील बेजिस में मिलने वाला है आपको 2360 mm का इस नई जन्नेशन वाली मारुती अल्टो में आपको मिलेगा बूट इसपेस 177 लिटर का और जिसका ग्राउंड क्लियंस रहने वाला है 160 mm इस गाड़ी में आपको फ्यूल केपेसिटी मिलने वाली है 35 लिटर्स की और जिसका कर्भ वेट रहने वाला है 730 kg का कि बात करें माइलेज की तो अल्टो 800 में आपको मिलने वाली है 24 पर किलोमेटर की माइलेज वहीं CNG की बात करें तो इसमें आपको मिल सकती है 32 किलोमेटर पर लिटर की माइलेज बात करें सेप्टी की तो मारूती अल्टो 800 के नए जन्रेशन में आपको फीचर्स में मिलने वाला है ABS, EBD, Speedometer, Fully AC Side Rear Backs, Parking Sensor, Seat Belt, Reminder और भी बहुत कुछ इस मारूती 800 के नए जन्रेशन का टर्निंग Reduce रहने वाला है 4.6 मिटर्स का मारूती अल्टो में 800 CC का 3-cylinder BA6 engine आपको मिलने वाला है Transmitters की बात करें तो इस गाड़ी को Automatic और Manual दोनों ही Transmission में पेश किया जाएगा इस नए जन्रेशन की अल्टो में दिये गए है नए प्रोजेक्टर सेलीडी लेप्स आपकी Night Visibility में भी चार चान लगा देगे अब आखिर में बात करें इसकी कीमत की तो इस कार की कीमत रहने वाली है 3-4 लक रुपए और इसका Best Model आपको मिलेगा 2,90,000 तक तो आपको ये अल्टो कैसी लगी निचे Comment Box में जरूर लिखिएगा हमें इंतजार रहेगा आपकी Comment का अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो आज के वीडियो का टार्गेट रखते हैं 500 लाइक का जल्दी से 500 लाइक के टार्गेट को पूरा कर दिजिएगा अगर आपको ये सुझू कि कि नई जर्नेशन वाला वीडियो पसंद आया है तो तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में